उत्तर प्रदेश में deled 2019 बैच के तृतीय सेमेस्टर परीक्षा और अन्य सभी सेमेस्टर के बैक पेपर के एग्जाम पीएनपी के द्वारा कब कराए जाएंगे, इसके संदर्भ में पीएनपी सचिव के द्वारा एक महत्वपूर्ण सूचना निकल करके आ रही है, जिसे आपको जानना बेहद जरूरी है यदि आप भी अपनी बैक पेपर के एग्जाम और 19 बैच अपने तृतीय सेमेस्टर की परीक्षा तिथि का वेट कर रहा है। साथ ही इस video में हम लोग ये भी बात करेंगे कि अगर 19 बैच के तृतीय सेमेस्टर की परीक्षा होती है तो इनका प्रशिक्षण समाप्त होकर के पूरे चतुर्थ सेमेस्टर के रिजल्ट की घोषणा कब तक हो सकती है, इसके बारे में भी इस video में डिटेल में चर्चा होगी। साथ ही प्रमोट मुद्दे पर क्या कुछ समस्याएं हैं, इसको लेकर भी इस video में हम लोग विशेष रूप से चर्चा करेंगे। तो बने रहिएगा अंत तक इस video के साथ। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं career bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। 2019 बैच के तृतीय सेमेस्टर परीक्षा या फिर प्रमोट के प्रश्न पर पीएनपी सचिव का ये कहना है कि अभी उनके तृतीय सेमेस्टर परीक्षा या फिर प्रमोट पर कुछ भी विचार नहीं किया जा रहा है। ये तब तक विचार करना संभव नहीं होगा जब तक सेकेंड सेमेस्टर के स्क्रूटनी के रिजल्ट की घोषणा नहीं हो जाती। स्क्रूटनी के रिजल्ट की घोषणा कब तक होगी, इस प्रश्न के जवाब में उन्होंने ये कहा कि अभी कोरोना के मद्देनज़र एम्प्लॉयज़ कम हैं, जिसकी वजह से अभी जो स्क्रूटनी का प्रोसेस था वो सुचारू रूप से नहीं चल पा रहा है। जैसे ही स्थितियां सामान्य होंगी तो स्क्रूटनी के प्रोसेस को तेज़ी से कंप्लीट करके सबसे पहले स्क्रूटनी के रिजल्ट की घोषणा की जाएगी, उसके बाद ही तृतीय सेमेस्टर परीक्षा पर विचार किया जाएगा। अब सवाल ये आता है कि तृतीय सेमेस्टर अभ्यर्थियों को क्या प्रमोट किया जाएगा या फिर नहीं। तो यहाँ पर पीएनपी सचिव का स्पष्ट ये कहना था कि जब तक पीएनपी एससीईआरटी और शासन को प्रस्ताव भेजेगी प्रमोट के संदर्भ में, अब और जब तक शासन की तरफ से प्रत्युत्तर उसका आएगा उससे कम समय में पीएनपी सचिव तृतीय सेमेस्टर की परीक्षा का आयोजन करा लेंगे। ये कुछ स्पष्ट कहना था पीएनपी सचिव का। तो इन सभी बातों से अभी तक यही क्लियर हो रहा है कि पीएनपी पूरी तरीके से तृतीय सेमेस्टर परीक्षा कराने के ही पक्ष में है और प्रमोट कराने के बिल्कुल भी पक्ष में नहीं है। और दोस्तों, प्रमोट में क्या कुछ समस्याएं आएंगी इसको लेकर के एक डेडिकेटेड video मैंने बना रखा था, जिसका लिंक आपको इस video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उन सभी समस्याओं को देखते हुए पीएनपी और एससीईआरटी तृतीय सेमेस्टर प्रमोट कभी भी नहीं करना चाहेगी। तो अगर आप चाहें तो उस video को जरूर देखिएगा इस video के समाप्त होने के बाद से। अब एक बार बात कर लेते हैं कि अगर तृतीय सेमेस्टर की परीक्षा होती है तो कब तक 19 बैच का पूरा प्रशिक्षण समाप्त होगा। स्क्रीन पर आप वर्ष 2021 का कैलेंडर देख पा रहे हैं। अब जिस प्रकार से कोरोना के स्थिति को लेकर के ये एक अनुमान लगाया जा रहा है कि जुलाई तक स्थिति सामान्य हो सकती है, और मान लीजिए कि जुलाई लास्ट तक स्थिति सामान्य हो गई और उसके बाद से पीएनपी आपके तृतीय सेमेस्टर परीक्षा का आयोजन करना चाहेगी, तो जाहिर सी बात है अगस्त माह के सेकेंड वीक तक आपकी परीक्षाएं संभावित हो सकती हैं। तो मान लीजिए कि अगस्त में आपकी परीक्षाएँ होती हैं और मिड में, ठीक है, तो मिड में जब परीक्षाएं होंगी तो रिजल्ट घोषित करने में लगभग ढाई से तीन महीने का वक्त पीएनपी ले लेती है। तो आधा महीना अगस्त का, उसके बाद से सितंबर पूरा और अक्टूबर पूरा, अक्टूबर लास्ट में जाकर के आपके तृतीय सेमेस्टर के रिजल्ट की घोषणा हो सकती है। उसके बाद से पीएनपी अगर तृतीय सेमेस्टर रिजल्ट के बाद से स्क्रूटनी के प्रोसेस को स्टार्ट करती है तो एक महीना स्क्रूटनी के आवेदन के लिए, उसके बाद से एक से डेढ़ महीना और रिजल्ट जारी होने में ले सकती है। लेकिन हालांकि ये पीएनपी उस समय स्क्रूटनी के प्रोसेस को उतना तवज्जो नहीं देना चाहेगी, क्योंकि जिस प्रकार से आप लोगों ने देखा होगा 18 बैच का जब प्रमोटेड अभ्यर्थियों के फोर्थ सेमेस्टर के एग्जाम कंडक्ट कराए गए थे और उसके स्क्रूटनी के रिजल्ट का वेट किए बिना ही चतुर्थ सेमेस्टर बैक पेपर में उनको सम्मिलित किया गया था। तो इसी प्रकार से कुछ मामले 19 बैच के साथ भी देखने को मिल सकते हैं। तो अक्टूबर लास्ट में आपके तृतीय सेमेस्टर के रिजल्ट की घोषणा हुई थी और चतुर्थ सेमेस्टर परीक्षा की तैयारियाँ करने में कम से कम 15 से 20 दिन का और समय अगर मान लीजिए पीएनपी ले लेती है तो मान के चलिए कि नवंबर मिड में आपका चतुर्थ सेमेस्टर के एग्जाम के लिए तिथियाँ घोषित की जा सकती हैं। और ये तब होगा जब पीएनपी बिल्कुल एक्टिव होगी और बिल्कुल तेज़ी से कार्य कर रही होगी आपकी सेमेस्टर परीक्षा पर। मान लीजिए कि मिड नवंबर में यानी 15 नवंबर के आसपास आपके चतुर्थ सेमेस्टर के परीक्षाएँ संपन्न करा ली जाती हैं, उस कंडीशन में फिर से ढाई महीने और जोड़ लीजिए आपके चतुर्थ सेमेस्टर के रिजल्ट के क्रम में, तो आधा नवंबर, उसके बाद से पूरा दिसंबर और पूरा जनवरी, यानी जनवरी 2022 के अंतिम सप्ताह तक ही आपके चतुर्थ सेमेस्टर के रिजल्ट की घोषणा पीएनपी के द्वारा की जा सकती है। ये तो बात हो गई अगर deled 2019 बैच के तृतीय सेमेस्टर की परीक्षा अगस्त मिड में पीएनपी कंडक्ट कराती है, उस कंडीशन में रिजल्ट घोषित होते होते जनवरी 2022 अंतिम सप्ताह का समय आ चुका होगा। और अगर अभ्यर्थियों को प्रमोट किया जाता है तृतीय सेमेस्टर में पीएनपी के द्वारा, उस कंडीशन में भी आपका इतना ही समय लगने वाला है। जनवरी 2022 में ही आपको फाइनल रूप से रिजल्ट मिल पाएगा आपके पूरे प्रशिक्षण का। इसको डिटेल में समझने के लिए आप इस video के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जरूर क्लिक करिएगा, आपको चीज़ें समझ में आएंगी कि प्रमोट होने में भी क्या कुछ समस्याएं हैं और क्यों इतना विलंब होगा। अब बात कर लेते हैं अन्य सेमेस्टर के अभ्यर्थी जो कि बैक पेपर की परीक्षा का वेट कर रहे हैं, उनका कब बैक पेपर का आयोजन किया जाएगा। देखिए, कभी भी 19 बैच की परीक्षा होगी, चाहे तृतीय सेमेस्टर चाहे चतुर्थ सेमेस्टर, उन्हीं के साथ आप सभी के बैक पेपर का भी आयोजन किया जाएगा। हालांकि 19 बैच के पीछे कोई भी बैच नहीं है, तो सिर्फ या तो तृतीय सेमेस्टर की परीक्षा होने वाली है या तो चतुर्थ सेमेस्टर की परीक्षा होने वाली है 19 बैच की, ठीक है। बाकी के जो अन्य सेमेस्टर की परीक्षाएं होंगी, प्रथम द्वितीय, उस कंडीशन में पीएनपी ये चाहेगी कि 19 बैच के साथ ही सभी सेमेस्टर के बैक पेपर का भी आयोजन किया जाए, क्योंकि पीछे कोई बैच नहीं है जिसके साथ आपकी बैक परीक्षाओं का आयोजन किया जा सकता है। तो आप सभी निश्चिंत रहें, जब भी 19 बैच के तृतीय सेमेस्टर या फिर चतुर्थ सेमेस्टर की परीक्षा प्रस्तावित होगी, उसी के साथ आप सभी सेमेस्टर के बैक पेपर का भी आयोजन पीएनपी के द्वारा कंडक्ट कराया जाएगा। अगर अगस्त मिड तक deled 2019 बैच के तृतीय सेमेस्टर की परीक्षा का आयोजन पीएनपी कराती है, तो उन्हीं के साथ आप सभी बैक पेपर से संबंधित जो भी अभ्यर्थी हैं उनको सभी सेमेस्टर के बैक पेपर क्लियर करने का मौका मिल जाएगा। और अगर इन केस अभ्यर्थियों को प्रमोट किया जाता है 19 बैच के तृतीय सेमेस्टर को, तो हर हाल में पीएनपी चतुर्थ सेमेस्टर का एग्जाम मिड सितंबर तक जरूर लेगी 19 बैच के अभ्यर्थियों का। उस कंडीशन में भी आपका सितंबर तक हर सेमेस्टर के बैक पेपर में सम्मिलित होने का मौका जरूर दे देगी। तो हर हाल में आपकी बैक लगी हुई है, तो आप मान करके चलें कि अगस्त या फिर सितंबर लास्ट तक आपको बैक पेपर में सम्मिलित होने का मौका किसी भी हालत में पीएनपी दे सकती है। तो आप सभी उसी के अनुरूप अपनी परीक्षाओं की तैयारी करते रहें और जो भी बैक पेपर से संबंधित अभ्यर्थी हैं आप सभी पूरी तरीके से निश्चिंत रहें। आने वाली शिक्षक भर्ती में आप सभी पूरी तरीके से सम्मिलित हो सकेंगे। उम्मीद करता हूं आपको ये video पसंद आया होगा। ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट्स के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और इस video को देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।